Class10th की exercise 3.2 का क्वेश्चन नंबर 3 का फर्स्ट पार्ट है। क्वेश्चन में हमसे बोला गया है the difference between two numbers is 26 and one number is 3 times the other, find them. तो क्वेश्चन में हमसे बोला गया है कि दो नंबर्स का डिफरेंस जो है 26 है और उनमें से जो एक नंबर है वो दूसरे नंबर का 3 टाइम्स है, 3 गुने के बराबर है। तो तब इस कंडीशन के बेस पे हमें इन दोनों नंबर्स को फाइंड करना है। ठीक है, तो देखिए सबसे पहला काम क्या करेंगे, हम दोनों नंबर्स को लेट कर लेंगे। Let first number is equal to x, let second number is equal to y. ठीक है, अब जो पहली कंडीशन थी वो क्या कहती थी, वो ये कह रही थी कि इन दोनों नंबर्स के बीच का जो डिफरेंस है वो कितना है, 26 है। दो नंबर हमारे पास ये हैं, तो इनके बीच का जो डिफरेंस है वो कितना है, यानी कि x माइनस वाई अगर हम करते हैं तो कितना आ जाता है, 26। इक्वेशन फर्स्ट हो गई हमारे पास। अब जो सेकंड कंडीशन है इसके लिए, सेकंड कंडीशन में हमसे बोला गया है कि जो एक नंबर है and one number is 3 times the other, एक नंबर जो है वो दूसरे नंबर का 3 टाइम्स है, यानी 3 गुने के बराबर है। तो मान लीजिए ये x है, ये जो दूसरा नंबर y है उसके 3 टाइम्स के इक्वल है, तो यानी x is equal to three y. अब इन्हें इक्वेशन बनाने के लिए हम क्या करेंगे, दोनों को एक तरफ ले लेंगे, x और y वालों को, इक्वल टू में यहाँ पर कितना आ जाएगा 0, इक्वेशन कितने आ गए हमारे पास 2। अब हम क्या करेंगे, हमें मालूम है एलिमिने, अ, सब्स्टिट्यूशन मेथड से सोल्व करने के लिए दोनों इक्वेशंस को हमें किसी एक इक्वेशन को लेना पड़ता है वहाँ से। तो हम क्या कर रहे हैं यहाँ पर फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट ले लेते हैं। From equation first, from equation first जब हम यहाँ पे लेंगे तो x minus y is equal to twenty six equation first था ये। यहाँ से हम किसी एक वेरिएबल की वैल्यू निकाल लेंगे तो x is equal to twenty six plus में कितना आ जाएगा y। अब x की जब वैल्यू यहाँ से निकालेंगे हम तो ये कितना आ जाएगा ट्वेंटी सिक्स, सॉरी x की वैल्यू तो आ चुकी है यहाँ पर, इसे हम इक्वेशन थर्ड मान लेंगे। अब जो ये x की वैल्यू यहाँ पर आई है इसको हम किस में रख देंगे, इक्वेशन 2 में, क्योंकि हमने ये इक्वेशन फर्स्ट की मदद से इक्वेशन थर्ड बनाई है। तो यहाँ पे लिखेंगे put value of x, value of x in equation second. Second equation में हमारे पास क्या था, x minus three y is equal to zero, equation 2 था हमारे पास ये। अब x को हम <clears throat> x की जगह ट्वेंटी सिक्स प्लस वाई रखेंगे और माइनस यहाँ पर ये थ्री वाई और इज इक्वल टू में कितना आ जाएगा 0। तो 26 ऐसी रहा और माइनस के कितने टू वाई और इज इक्वल टू में कितना आया 0। तो माइनस टू वाई इधर आकर के माइनस ट्वेंटी सिक्स, माइनस से माइनस कैंसिल, तो y is equal to twenty six upon में टू, टू से थर्टीन टाइम कट जाएगा, y की वैल्यू कितनी आ जाएगी 13। अब हम क्या करेंगे, जो y की वैल्यू आई है उसे इक्वेशन थर्ड में रख देंगे, put it in equation In equation third. Equation third जो थी हमारे पास कितनी थी, x is equal to twenty six plus y, ये इक्वेशन थर्ड थी हमारे पास। तो यहाँ पर हम ट्वेंटी सिक्स और प्लस वाई कितना था थर्टीन, तो यहाँ पर जो x की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास वो कितनी आ जाएगी थर्टी नाइन, ठीक है। तो x is equal to thirty nine आ चुका है और y की वैल्यू कितनी आ चुकी है थर्टीन। तो इसलिए जो फर्स्ट नंबर है हमारे पास, फर्स्ट नंबर कितना x माना था, कितना आया थर्टी नाइन, और जो सेकंड नंबर है हमारे पास वो कितना माना था हमने y, और y कितना आ चुका है थर्टीन। इन दोनों के बीच का डिफरेंस देखेंगे तो ट्वेंटी सिक्स ही आएगा, ठीक है। ये जो है इसका आंसर हो जाएगा।